हेलो बच्चों, वी आर लाइव नाउ। आपका एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने प्लेटफॉर्म पे KD Pathshala पे। तो जैसे कि आप सभी को पता होगा, हमारी बेहतरीन सी क्लासेस चली हुई थी UP BOARD की, और UP BOARD में आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं चैप्टर नंबर 2 डिस्कस करने वाले हैं और क्लास नंबर 6 रहने वाली है। एकदम बेहतरीन सी क्लासेस लेकर आए हैं, ट्यूशन क्लासेस हैं ये। तो आज जो हमारा चैप्टर नंबर 2 का नाम है electric flux and Gauss theorem, यानी कि वैद्युत फ्लक्स तथा गॉस की प्रमेय या गॉस का नियम। तो ये क्लास हमारी बेहतरीन रहने वाली है। ऐसा हो सकता है कि एनसीईआरटी में ये आपका पहला ही चैप्टर दे रखा हो। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि पहला चैप्टर और मेरा दूसरा चैप्टर दोनों मिलकर एनसीईआरटी का एक चैप्टर बना रहे हैं, यानी कि यदि हम दो चैप्टर काउंट करेंगे तो एनसीईआरटी में एक चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाएगा। दो चैप्टर को अलग, मतलब एक चैप्टर के दो पार्ट कराने का अलग अलग मेरा मोटिव ये है जिससे कि आपको अलग अलग चीजें अच्छे से समझ में आ जाए और क्लियर हो जाए, क्योंकि एक बड़ा चैप्टर आपके लिए बहुत ज्यादा समस्या उत्पन्न कर सकता है। तो इसी प्रकार से हमारी क्लास के साथ लगातार जुड़े रहिए, इसी प्रकार से अपना प्यार बनाए रखिए और लगातार शेयर करते रहिए। कुछ मेरे प्यारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, कोई बात नहीं, अगर उन्हें जब भी उनका मन करे वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सब्सक्राइब करने के फायदे क्या होते हैं, आपके अपने फायदे, अरे आपके तो कोई भी पैसा नहीं लगने वाला इस चीज का, जबकि आपको क्लास का पूर्ण रूप से नोटिफिकेशन मिलता है, एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण क्लासेस होती है हमारी, हमारे ऑब्जेक्टिव टाइप की क्लासेस में भी काफी देखने को मिलेगा आपको, कुछ नई विविधता मिलेगी। और हमारी क्लासेस ये हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए बेहतरीन से काम करने वाली है। तो UP BOARD के लिए तो एक तरीके से हमारी क्लासेस बहुत ज्यादा वरदान है। तो जैसा कि थंबनेल में आपको दिख रहा होगा, क्लास नंबर 6 UP BOARD अब की बार फिजिक्स वार, वास्तव में अब की बार फिजिक्स वार होने वाला है, ठीक है, क्योंकि फिजिक्स में आपके नंबर कम नहीं आने वाले इस बार। तो आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं इन टॉपिकों के बारे में एक बार आपको बताता हुआ चलता हूं। सबसे पहले चैप्टर नंबर 2 का बेसिक कंसेप्ट हम पढ़ेंगे कि हमें आगे कौन कौन सी चीजें इसमें डिस्कस करनी है। फिर इसके बाद ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स नाम की एक बीमारी है फिजिक्स में, इसे पढ़ेंगे, क्योंकि इस बीमारी को बड़ा नहीं होने देना। अगर आपको अच्छे तरीके से ये समझ में नहीं आया तो एक बीमारी बन जाएगी। तो मेरा बीमारी कहने का मतलब किसी भी टॉपिक को ये है कि लगातार लगातार किसी चीज को, इस पूरे चैप्टर में आप देखोगे कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स ही सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक है हमारा। वहीं पे state and prove Gauss theorem, Gauss की प्रमेय कथन तथा सिद्ध करना है, ये काफी महत्वपूर्ण टॉपिक है। और एप्लीकेशन ऑफ गॉस थ्योरम, ऐसा कोई भी साल का अभी तक पेपर नहीं गया है UP BOARD का जो यहाँ से क्वेश्चन ना आए आपका। तो आज की क्लास आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाली है और आज की क्लास में आपको जो है बेहतरीन बेहतरीन से हमारे क्वेश्चंस मिलने वाले हैं और कंसेप्ट एकदम लाजवाब रहने वाला है। वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, एक मिनट का टाइम निकाल कर जल्दी जल्दी सभी अपने व्हाट्सएप के स्टेटस पर लगा लो, ठीक है। तो इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे, चैप्टर नंबर टू है। जो लेट जुड़े हों एक बार फिर से बता दूं ना, चैप्टर नंबर टू चलने वाला है, ठीक है जी। तो हमारी अगली जो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे बेसिक कंसेप्ट क्या रहने वाला है इस चैप्टर में, हम कौन कौन सी चीजें कैसा कैसा पढ़ेंगे। अगर आपको बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो गया तो पूरा चैप्टर कंप्लीटली समझ में आ जाएगा। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा करो, क्योंकि आपको थप्पा मार पढ़ाई नहीं करनी है, मेहनत करनी है अच्छे तरीके से, कंटिन्यूअसली बढ़ना आगे। अगर आपको कंटिन्यूअसली ये सोच कर चलोगे कि भाई एक दो मिनट वीडियो को देख लिया, जब आप वीडियो को लास्ट कर रहे होगे, मेरा पूरा विश्वास है आपको वो पूरी की पूरी चीजें एकदम क्लियर क्रिस्टल हो चुकी होगी, ठीक है। चलो तो बढ़ते हैं इसके बेसिक कंसेप्ट की तरफ। तो बेसिक कंसेप्ट में आज मैं आपको बेहतरीन सी चीजें बताने वाला हूं। तो आज बेसिक कंसेप्ट में कौन कौन सी ध्यान से समझेंगे इस चैप्टर का बेसिक कंसेप्ट। अगर किसी भी चैप्टर का बेसिक आप नहीं समझते हो तो वो पूरा चैप्टर आपका खराब हो जाता है, ठीक है। तो देखो भाई ध्यानपूर्वक, सबसे पहले हम एक बात बताता हूं मैं आपको। सबसे पहले अगर मैं आपसे कहूं भैया कि जरा मुझे क्या बताना, एक हमारे पास दो चीजें होती है, क्या है हमारे पास दो चीजें के बारे में आज हम विशेष तौर पर बात करने वाले हैं, ठीक है जी। विशेष तौर पर क्या करने वाले हैं, बात करने वाले हैं। अगर मैं आपसे ये कहूं भैया, अगर मैं आपसे ये कहूं कि अगर मैं आपसे ये कहूं कि हमारे पास सपोज करो दो चीजें हैं, सपोज करो हमारे पास दो चीजें हैं। पहले वाले को मैं, पहले वाला जो है हमारा, मैं ऐसा टू डी में काउंट करके चलता हूं। अच्छा टू डी किसे बोलते हैं? टू डी बोलते हैं टू डायमेंशन, टू डायमेंशन। अब आपको समझ में आ जाएगा, मैं ये वाली कंसेप्ट आपको समझाने वाला हूं, ठीक है जी। इसे देखो टू डी में, टू डायमेंशन में अगर ये ऐसा गोल कोई चीज है, इसे क्या बोला जाता है भैया? सर्किल बोला जाता है, जिसे आप बोलते हो हिंदी में वृत्त। और दूसरी बात अगर मैं बता लगूं, ये वाला जो आपको गोला दिखाई दे रहा होगा ये है हमारा थ्री डी में। अभी ये टू डी थ्री डी का समझ में आने वाला है आपको, इसे मैं कह देता हूं थ्री डायमेंशन। क्लियर ये वाली बात, थ्री डायमेंशन। और भैया थ्री डायमेंशन में ऐसे वाले गोले को मैं सर्किल नहीं कहता हूं, मैं स्फीयर कहता हूं। क्या कहता हूं? स्फीयर कहता हूं, गोला। अच्छा जी, इन दोनों चीजों में क्या डिफरेंस है वे चीज मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले अगर मैं आपसे कहूं, ये ऐसी चीज है आपके घर में, यानी कि जो आपका आसानी से कागज पे या किसी भी चीज पे छप जाएगा। जैसे अगर मैं आपसे कहूं आपके आप आ, मतलब एक बैंगल्स देखी होगी आपने, चूड़ी देखी होगी, चूड़ी को आप ऐसे रखोगे और छापने की कोशिश करोगे तो इस प्रकार से बनेगा, जो छप जाए वो सर्किल है। लेकिन यदि बॉल को देखने लगूं मैं, बॉल जो होती है बच्चों के खेलने की, तो वो क्या है हमारी थ्री डी स्ट्रक्चर है, क्योंकि उसमें एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस होती है। जबकि टू डी में हमारी कैसी होती है, केवल एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, यानी कि जेड एक्सिस नहीं होती, यानी कि इसे प्लेन भी कह सकते हैं। और ये इसमें थ्री डायमेंशन होती है, इस वजह से सर्किल और स्फीयर को समझते हुए चलेंगे। इस चैप्टर में इसके बहुत ज्यादा यूज होने वाला है। अच्छा, मैंने इसे क्यों लिया है, इस बात को ध्यान से समझे। अगर मैं आपसे कहने लगूं भैया, अगर मैं आपसे कहने लगूं ये इसकी क्या होगी, रेडियस होगी भैया, क्या होगी ये इसकी रेडियस होगी, रेडियस हो गया, और ये इसका सेंटर पॉइंट ओ हो गया, ठीक है जी। अगर ये ये ऐसा ऐसा घूम रहा है लगातार, ये इसकी सरकमफ्रेंस है जिसे आप परिधि बोलते हो। तो यहाँ पर था मान लो, और ये थोड़ा सा घूम के थोड़ा सा यहाँ पर इस पॉइंट पे चला गया, इस वाले पॉइंट को मैंने कह दिया P1, इस वाले पॉइंट को क्या कह दिया P2। घूम कर जब ये यहाँ तक गया, ये यहाँ से एंगल बना, इस एंगल को बोल दिया मैंने थीटा। तो आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, क्या फॉर्मूला पढ़ा होगा कि angle is equal to, angle is equal to arc upon radius, arc upon radius. तो एंगल यहाँ पे क्या काम कर रहा है, एंगल को बोल दिया मैंने कोण, और आर्क को बोल दिया यहाँ पे चाप। ये वही खाने वाली चाप नहीं है, कभी मुंह में पानी आ गया हो। और ये होती है हमारी त्रिज्या। अब ये चाप का क्या मतलब है भैया, यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो ये डिस्टेंस बनी है ना सरकमफ्रेंस पे, ये कट जो लगा है, सेक्टर जो बना है ये वाला, ये इसे डिस्टेंस को ही हम चाप बोलते हैं, इसे हम क्या बोलते हैं, आर्क बोलते हैं, यानी कि चाप बोलते हैं। तो हमारा यहाँ से एंगल रिप्रेजेंट करा हमने थीटा से, और आर्क हमारी हुई, आर्क को हमने रिप्रेजेंट कर दिया एस से, और रेडियस हमारी रही आर। तो इस ये होगी theta is equal to S upon R. Clear ये वाली बात। अच्छा, इसका एंगल का आपको यूनिट देखना हो तो हमारा एंगल की यूनिट होती है रेडियन। क्या होती है, रेडियन। बहुत बढ़िया, यहाँ तक I hope सभी को क्लियर होगी होगी। अभी आपको समझ में आ जाएगा ये बेसिक कंसेप्ट मैं आपको क्यों सिखा रहा हूँ। जबकि वहीं अगर थ्री डी में देखने लगे हम, तो थ्री डी में की कहानी अगर अच्छे तरीके से आप देखोगे तो थ्री डी में ये होगी हमारी भैया रेडियस, इसे कह दिया हमने सेंटर पॉइंट को ओ, इस वाले सेंटर पॉइंट को, ठीक है। ऐसा मान के चलो ये आपका थोड़ी देर के लिए इमेजिन करो, ये आपका तरबूज है, वाटरमेलन है। तो अगर मैं आपसे कहूं, आपने दुकानदार से बोला कि भैया इसमें एक चीरा लगा दे या टाका लगा दे, इतने हिस्से को काट के किसी प्रकार से हमें ये बाहर निकाल कर दिखा दे कि ये लाल है या ना है, इस चीज को बताया। तो प्यारे बच्चों, ये वाला जो हिस्सा, यानी कि जो ये आपका हिस्सा आएगा बाहर का, आपने देखा होगा जब वो बाहर का जो हिस्सा होता है, ये वाला जो हरा, बाहर का हरा होगा, ठीक है, और ये अंदर का जब आप अच्छे तरीके से देखोगे ये कैसा होगा हिस्सा, ये अंदर का हिस्सा उसका लाल होगा। कैसा होगा ये अंदर का हिस्सा उसका लाल होगा। क्लियर है ये वाली बात? तो ये आपको दिख रहा है बाहरली साइड से हरा पार्ट जो आपको दिख रहा है, ये आपको हरा पार्ट जो दिख रहा है इसका, ठीक है, ये वाला जो हरा पार्ट एक्चुअल में दिख रहा है, तो ये अब की बार ना आर्क का काम करेगा। लेकिन आर्क का काम किस प्रकार से करेगा इस बात को हमें ध्यान से समझना पड़ेगा। भैया ये वाला अगर मैं इसमें इसमें ये वाला काम नहीं करने का, कभी इस बात को चिंतित हो कि भैया इसमें क्या एंगल, ये एंगल ना लेके इस वाले में यूज करते हैं हम सॉलिड एंगल। क्या यूज करते हैं? सॉलिड एंगल। सॉलिड एंगल यानी कि इसे बोलते हैं घन कोण। क्या बोलते हैं? घन कोण। और ये घन कोण की वैल्यू देखो यहां से ऐसे चलता है, ये ऐसा घूमता है, यानी कि इस वाले में तो ये डायरेक्टली यहां से चलता है और ऐसा लगातार घूमता हुआ वापस आ जाता है, वापस आता है एक चक्कर इसका 360 का। लेकिन ये वाला इसका घूमने का तरीका क्या है, ऐसे चलेगा और अपने स्थान पर वापस ही इस जगह से वापस ऐसा घूमेगा, यानी कि दो बार घूमने का आया। इस वाली टर्म्स को हमने यहां से लेकर यहां तक के टर्म्स को हमने ये पहली बार अगर 2D में लेना था तो 2D में आर्क को हमने क्या लिया था, यहाँ पर एस लिया था। तो यहाँ 2D 3D में आर्क को लेंगे हम डी ए, क्योंकि ये एक एरिया को रिप्रेजेंट कर रहे होगा। ये वाली जो है हमारी, ये क्या है, इसकी रेडियस है, इसे हमने कह दिया आर है। अब ये वाला जो अंदर का इसका हिस्सा दिखाई दे रहा है आपको, ये वाला जो अंदर का हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है, क्या आपको दिखाई दे रहा है ये वाली कहानी अंदर की? तो इस वाले हिस्से को बोलते हैं डी ओमेगा। क्या बोलते हैं? D omega. थोड़ा सा डार्क उस फॉर्मेट में बता दूंगा, इसे क्या बोलते हैं? D omega. क्या आपको ये अच्छे से दिखाई दे रहा है डी ओमेगा? हाँ जी। अब थोड़ा सा ध्यान से समझना। तो यहां से डी ओमेगा का एक फॉर्मेट बनता है कि D omega is equal to D A upon R square. जब ऊपर यहाँ एरिया फॉर्मेट का आया तो नीचे रेडियस का भी तो क्या होगा, आर स्क्वायर बनेगा। तो डी ओमेगा की वैल्यू कहीं भी अगर जरूरत पड़ेगी तो D omega is equal to D A upon R square. यदि 90 डिग्री से कम है और एक्स एक्सिस को रिप्रेजेंट कर रहा है फ्लक्स, तो डी ओमेगा का एक बेहतरीन सा फॉर्मूला यहां से बन जाएगा, डी ए कोस थीटा, अगर एंगल दिया हुआ है तो बाई आर स्क्वायर. तो ये दो फॉर्मूले आपको बेहतरीन तरीके से याद रखने हैं। ये क्या याद रखने हैं? बेहतरीन तरीके से याद रखने हैं। अच्छा एक बात मैं आपको बता दूं, यहाँ पे अगर आप देखोगे एक चक्कर पूरा पूरा एक कितने डिग्री का होता है, इसमें टू डी में पूरा एक चक्कर कितना 360 डिग्री का बनेगा। 360 का मतलब है 2 पाई का बनेगा। लेकिन वहीं अगर मैं इसमें बात करने लगूं, सॉलिड एंगल में बात करने लगूं, तो एक पूरा चक्कर इसका बनता है 720 डिग्री का, और इसकी वैल्यू यहां से यूज करा करेंगे कितनी, फोर पाई। कितनी यूज करा करेंगे? फोर पाई। तो इसका मतलब है डी ओमेगा के, यानी कि जहां कहीं हमें ये दिखाई देगा, मैं यहाँ पे एक पॉइंट बनाकर लिख देता हूं, integration d omega is equal to four pi. तो ये वाले जितने भी आपको पॉइंट बता रहा हूं ये आपको इस चैप्टर की काम करने के लिए काफी मदद करेंगे। जल्दी से बताओ, I hope आपको यहाँ तक की कहानी क्लियर होगी होगी। जो इस चैप्टर में आपके नोट पॉइंट आने वाले हैं ये सारी चीजें आपकी एकदम बेहतरीन तरीके से क्लियर होगी होगी। एक बार स्क्रीनशॉट ले लेंगे फिर हम आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है जी। एक बार स्क्रीनशॉट ले लेंगे, हम आगे बढ़ जाएंगे फिर एकदम बेहतरीन तरीके से, ठीक है। I hope यहां तक की कहानी सभी को क्लियर होगी होगी। चलें जी आगे, चलो ये क्लियर हो गया। चलो हम अब आगे एक छोटा सा पॉइंट और देख लेते हैं, फिर अपनी कहानी को बहुत बेहतरीन तरीके से आगे बढ़ाएंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं भैया अब इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स, वैद्युत फ्लक्स किसे बोलते हैं? वैद्युत फ्लक्स, ठीक है जी, थोड़ा सा ध्यान से समझना। वैद्युत फ्लक्स किसे बोलते हैं। अगर मैंने सपोज करो मेरे पास, सपोज करो मेरे पास कोई भी, कोई भी मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है ये, या इलेक्ट्रिक फील्ड कह दो, यहाँ पे वैद्युत क्षेत्र कह दो, क्या कह दो, वैद्युत क्षेत्र। ये इलेक्ट्रिक फील्ड है हमारे पास, क्या है ये, इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसे बोल दिया हमने वैद्युत क्षेत्र। अब मान लो कोई भी एक हाइपोथेटिकल, कोई भी एक हाइपोथेटिकल सरफेस है, मान लो ये कोई एक हाइपोथेटिकल सरफेस है, ठीक है, काल्पनिक पृष्ठ है, क्या है, कोई भी काल्पनिक, काल्पनिक पृष्ठ है या कुछ भी चीज है, हाइपोथेटिकल सरफेस है, ये हाइपोथेटिकल सरफेस है, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है वैसे तो ये, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इसमें से पार हो होकर जा रही है, ये पार हो होकर जा रही है। मान लो जितनी लाइंस ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस किसी भी हाइपोथेटिकल मीडियम में से जितनी पार होकर जाएंगी, जितनी पार होकर दिखा जाएंगे, इसे ही क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक फ्लक्स बोलते हैं। इसका मतलब है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जितनी बाहर, जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ज्यादा होंगी उतना ही इलेक्ट्रिक फ्लक्स कैसा होगा, ज्यादा होगा। एक तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कितनी है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कितनी है, यानी कि वैद्युत बल रेखाएं कितनी है, इस बात को कौन बताता है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स बताता है, यानी कि वैद्युत फ्लक्स बताता है। अब बारी आती है भैया इलेक्ट्रिक फ्लक्स को हम रिप्रेजेंट किससे करते हैं, इलेक्ट्रिक फ्लक्स को हम रिप्रेजेंट किससे करते हैं? इलेक्ट्रिक फ्लक्स को रिप्रेजेंट करते हैं फाई ई से। किससे? फाई ई से। चलो मैं ये मान के चला हूं इन इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को मैंने रिप्रेजेंट कर, मैं ये मान के चला इसमें से जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ये बाहर निकली, मैंने उन्हें रिप्रेजेंट कर दिया किससे? ई से, ई से रिप्रेजेंट कर दिया। और जो ये एरिया लिया है उन्होंने निकलने के लिए, ये जो एरिया लिया है, जितने एरिया से निकल लिए, ये जो एरिया लिया है इन्होंने, ये वाला जो एरिया लिया है निकलने के लिए, दरवाजा जो लिया है, इसे मैंने बोल दिया डी ए, छोटा सा एरिया डी ए। तो इसका मतलब है फाई ई की वैल्यू यहां से क्या हो जानी है, फाई ई की वैल्यू हो जानी है E vector dot D A vector. कोई दिक्कत समस्या किसी को भी? जल्दी जल्दी से ये फॉर्मेट नोट डाउन कर लो और फिर एक बेहतरीन सी चीज मैं आपको बताने वाला हूं। एक बार एक वर्ड में और बता दूं, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस किसी भी हाइपोथेटिकल मीडियम से यानी कि काल्पनिक पृष्ठ से कितनी निकल ली है उसे इलेक्ट्रिक फ्लक्स बताता है। यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की मेजरमेंट करने के लिए इलेक्ट्रिक फ्लक्स यूज होता है। आप ऐसे भी कर कह सकते हो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस और जिस एरिया में से वो निकल लिया उनका डॉट प्रोडक्ट क्या रहेगा, फाई ई रहने वाला। कोई दिक्कत समस्या? एक बार नोट डाउन कर लेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे एक बेहतरीन सी चीज की तरफ। ठीक है, आई होप यहां तक क्लियर होगी होगी सभी को। जल्दी जल्दी से बताएंगे भाई, आई होप यहां तक क्लियर होगी होगी सभी को। चलो जी, अगर मैं आपसे कहने लगूं अब ये जो फाई ई है इसकी पूरी रामकथा हम देखते हैं क्या रहने वाली है। फाई क्या है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स की पूरी रामकथा हम देखने वाले हैं। चलो जी, लिखते हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स फाई ई की पूरी रामकथा। फाई ई से रिलेटेड क्वेश्चन यानी कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स से रिलेटेड क्वेश्चन आपके अब नहीं छूटेंगे। ठीक है जी, तो क्या बोला हमने, इलेक्ट्रिक फ्लक्स, इसे बोलते हैं हम वैद्युत फ्लक्स। आप भी कमेंट करके बताते रहो साथ साथ कि भैया समझ में आ रहा है या ना आ रहा, थंब जरूर कर दो करो और कमेंट करके जरूर बताते रहा करो, इससे हमें पता चल जाता है कि आप कितनी चीजों को अच्छे से कर रहे हो। अच्छा एक बात बताओ, फाई ई अगर आपसे कोई पूछने लगा तो भैया स्केलर क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है, इसे बोलते हैं हम अदिश राशि। कैसी राशि है ये? अदिश राशि, यानी कि इसमें डायरेक्शन नहीं होती, मैग्नीट्यूड होता है। दूसरी बात बता बताऊं, फाई का फॉर्मूला जो हमने यूज करा E vector dot D A vector, लेकिन कभी कभार जब हम फाई ई का ये पॉइंट है ये सब।
फाई ई को यूज करते हैं तो इसे हम कर, यूज करते हैं E D A cos theta. Clear ये वाली बात? और बात मैं आपको बता दूं, अब अगर कोई आपसे पूछने लगे कि फाई ई की यूनिट एंड डायमेंशन बताओ, फाई ई की यूनिट एंड डायमेंशन, तो अगर देखेंगे कि विमा, मात्रक तथा विमा, मात्रक तथा विमा को देखो, ठीक है जी। देखो बड़ा जटिल काम है निकालना, लेकिन बहुत अच्छे तरीके से आपको बहुत प्यारे तरीके से समझाने वाला हूं, जिससे कि आपको कहानी बिल्कुल क्लियर हो जाए। अच्छा एक बात बताओ, फाई ई अगर आपको दिख रहा है तो इसका एक फॉर्मूला दिख रहा होगा E vector dot D A vector, दिखाई दे रहा है सभी को? आप कहोगे बिल्कुल दिखाई दे रहा। अच्छा एक बात बताओ, पहले ई का केस समझ ले, ई एक्चुअल में होता क्या है? ई होता है, अगर हम इसको देखने लगेंगे F vector upon Q naught. Clear ये वाली बात? एफ क्या होता है हमारे पास? फोर्स होता है। क्या होता है? फोर्स, फोर्स होता है। और ये क्या होता है हमारे पास? चार्ज होता है, आवेश होता है, यानी कि ये बल है और ये क्या है? आवेश है। अच्छा एक बात मैं बताऊं, हिंदी मीडियम वालों को एक बात जरूर बताना चाहूंगा मैं, भैया आप प्रॉपर अगर मान लो लैंग्वेज ना भी बनाओ, ना भी आप इंग्लिश में करो, कम से कम उन वर्डों का मीनिंग जरूर करते रहिए, क्योंकि आगे को आप जो कौन सी भी क्लास करोगे ना वहां पर डिफिकल्टी आ जाएगी। यदि जैसा मैंने यहाँ पे ये लिखा वैद्युत फ्लक्स, तो उसका इंग्लिश में भी मीनिंग आपको थोड़ा थोड़ा सा याद कर लियो, इससे आपको बहुत ज्यादा मदद मिलेगी। अभी बता कर चल रहा हूँ इस कहानी को। तो देखो भाई, फोर्स है, बल है, ये चार्ज है। फोर्स की मैंने आपको क्या बताया था, फोर्स का क्या होता है हमारे पास, अगर देखा लगो, पहले क्या निकालते हैं इसका, एक काम करते हैं, पहले इसकी जो है डायमेंशन निकालते हैं। फोर्स की होती है M L T minus two, और क्योंकि क्या होती है I T, I T का क्या रहने वाला है ए टी। जब इसे सॉल्व करोगे तो M L T minus three A minus one, तो ये टर्म्स हमारे पास बनेगी। अब हम ई की वैल्यू को तो यहाँ से निकाल लेंगे, ई तो ये आ गया हमारे, कोई दिक्कत। अच्छा phi E is equal to E की वैल्यू कितनी है हमारे पास, ये रही M L T minus three A minus one. लेकिन भैया ऊपर ध्यान रखना पड़ेगा, ई का तो निकाल देवे हम, एरिया का ध्यान नहीं रखता, और एरिया क्या होता है एल की। क्लियर ये वाली बात। और फाई ई जब इसका निकाल लेंगे अच्छे से तो M L three T minus three A minus one. जिस किसी पे हमारी, जिस किसी पे ये डायमेंशन निकालनी ना आती हो, हमारी प्लेलिस्ट बनी हुई है यूनिट एंड डायमेंशन की, वहां से जाकर आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो, ना तो बीमारी बन जाएगी। ठीक है, तो अब देख लो, ये तो उसकी होगी हमारी डायमेंशन। जल्दी से बताओ किसी को कोई दिक्कत समस्या, यानी कि ये तो होगी भैया इसकी वीमा। अब इसका यूनिट यहाँ से भी आप निकाल सकते हो, ये क्या हो जाओगे किलोग्राम।
metre three, second minus three, ampere minus one, ampere minus one. जल्दी से बताओ यूनिट निकालनी आ गई या नहीं आई है, ठीक है। फिर और दूसरे तरीके की यूनिट और भी मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है जी। चलो जी, एक दूसरी यूनिट भी आपके निकालवा के दिखा देता हूं यहाँ से फाई की। यहाँ तक नोट डाउन कर लिया हो तो एक बार थंब कर देंगे सभी, I hope सभी ने नोट डाउन कर लिया होगा। चलो जी, फाई ई की एक दूसरी यूनिट भी बता देता हूँ जो मोस्टली मतलब कभी भी यूज हो जाती है। तो फाई is equal to, ये ध्यान रखियो, E vector dot D vector, और इसको हम लिख सकते हैं फोर्स अपॉन कूलाम, यानी कि चार्ज, और ये क्या है हमारे पास, एरिया, छोटा सा एरिया का डी लगा हुआ है। तो इसका देखो न्यूटन बनेगा, फोर्स भाई साहब का तो न्यूटन बनता है, इसका कूलाम बनता है, और इसका क्या बनेगा, मीटर स्क्वायर। तो न्यूटन, न्यूटन कूलाम माइनस वन, और क्या बनेगा यहां से, मीटर स्क्वायर। ये भी एक बेहतरीन सी इसकी यूनिट बन जाती है। कोई दिक्कत समस्या किसी को भी एक बार नोट डाउन कर लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ये कितनी बार UP BOARD में पूछी हुई यूनिट है भैया हमारी, बेहतरीन तरीके से सारी सीरीज कराई जाएगी, सारे काम करवाए जाएंगे, आप बेफिक्र होकर इन क्वेश्चनों को करते रहो। तो क्लियर होगी ये वाली कहानी। तो हमारे आज के कौन कौन से टॉपिक, आज मैं जो क-, बच्चे क्लास में लेट जुड़े हों तो मैं उन्हें एक बार फिर बता देना चाहता हूं। हमारी आज क्लास 6 है और क्लास 6 में चैप्टर नंबर 2 स्टार्ट हुआ है। एनसीईआरटी में ऐसा हो सकता है कि चैप्टर 1 और 2 को मर्ज कर रखा है, ठीक है, पर मैं अलग-अलग करवाऊंगा जिससे कि न्यूमेरिकल और टॉपिक कंसेप्ट क्लियर होते रहे। इलेक्ट्रिक फ्लक्स व गॉस थ्योरम यानी कि वैद्युत, चलो मैं एक बार इसको ना हिंदी में भी लिख देता हूँ। वैद्युत, जब हिंदी मीडियम की भी क्लास है ये साथ में, वैद्युत फ्लक्स जैसा नाम से पता लग रहा, तथा गॉस प्रमेय, तथा गॉस प्रमेय। तो ये वाली जो क्लास हमारी बेहतरीन तरीके से रहने वाली है, ठीक है जी। तो जी हमने सबसे पहले आज क्या-क्या चीजें मैं आपको बताऊं। पहले तो हमने बेसिक कंसेप्ट क्लियर करा। Basic concept electric flux important है भैया, इससे यूनिट से या इसकी डेफिनेशन से क्वेश्चन बनता ही है। अब ये देखेंगे state and prove Gauss theorem, बड़ी बेहतरीन सी लाजवाब सी इंपोर्टेंट थ्योरम है। क्या है? इंपोर्टेंट थ्योरम है। तो थोड़ा ध्यान से समझेंगे इस बात को, state and prove Gauss theorem, ठीक है जी। तो सबसे पहले हमने क्या देखा था, बेसिक कंसेप्ट देखा था टू डी का और थ्री डी का, ठीक है। यहां से मैंने आपको बताया था जितनी भी ये टर्म्स मैंने आपके लिखी है गॉस थ्योरम में बेहतरीन तरीके से यूज होने वाली है।
ठीक है जी, चलो जी, मैंने फिर इसके बाद इलेक्ट्रिक फ्लक्स बताया। इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है कि कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड में और इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस किसी भी एरिया से निकल कर जा रही हैं तो उसे मेजर करने के लिए जो यू चीज यूज करते हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स यूज करते हैं। फ्लक्स को फाई से ई डी ए ये सब कुछ ड्रामा बताया था। और इसके बाद इसकी मैंने पूरी थ्योरी बताई थी कि फाई ई एक्चुअल में क्या होता है, कैसे कैसे काम करता है, कैसे कैसे इसके क्वेश्चंस बनते हैं। तो नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे सभी अपनी कॉपी पे। क्वेश्चन कैसा आता है समझ गए होगे। State and prove Gauss theorem, state and prove Gauss theorem. ठीक है जी, गॉस की प्रमेय को लिखिए तथा सिद्ध कीजिए। गॉस की प्रमेय को लिखिए लिखिए तथा सिद्ध कीजिए, तथा सिद्ध कीजिए। ठीक है जी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, हर साल मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। तो इस पे तो आप ऐसा भी लिख सकते हो कि 2025 के पेपर में वो छप गया। ठीक है जी, लिख दो चाहे तो इस पे छप गया। ठीक है भैया, विश्वास करके चला करो क्वेश्चनों पे, क्वेश्चन भी विश्वास देगा फिर तुम्हें। ठीक है जी, तो अगर मैं आपसे कहूं हमारे पास सपोज करो कोई भी एक इस तरीके का, बस एक इस तरीके का, इस तरीके का कोई भी एक हाइपोथेटिकल डायग्राम है ये। ठीक है जी, हमारे पास यहाँ पे एक पॉइंट रखा हुआ है, इस पॉइंट को मैंने कह दिया ओ पॉइंट। ध्यान से समझते रहिए, इस पॉइंट को कह दिया ओ पॉइंट, और इस पे क्या रखा हुआ है, प्लस क्यू चार्ज रखा हुआ है। इससे स्मॉल आर डिस्टेंस पे, यानी कि रेडियस के डिस्टेंस पे एक पॉइंट है हमारे पास पी। कौन सा पॉइंट है, पी पॉइंट। और हमेशा पी पॉइंट पे ही हम, अ, point charge, point test charge रख के देखते हैं, जिसे हम प्लस क्यू नोट से रिप्रेजेंट करते हैं। ऐसा बताया था मैंने आपको फिजिक्स में, एक तरीके से ऐसा मानकर चलो ये आलपिन है, मतलब छोटा सा लोहे का एक हिस्सा है, और चुंबक के द्वारा आप ले जा ले जाकर उसे देखते रहो कि मतलब अट्रैक्शन करता है या रेपल्सन करता है। अच्छा एक बात मुझे जरा बताना कि ये प्लस का है, ये प्लस का, तो दूर आएगा या पास आएगा? अगर आपने कंसेप्ट ऑफ चार्ज को ध्यानपूर्वक से पढ़ा हो तो आप क्या होगे, ये वाला प्लस का चार्ज है, ये वाला प्लस का चार्ज है, तो ये दूर हटेगा। अब ये दूर हटेगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस भी बाहर निकलेगी। अब इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस किस प्रकार से बाहर निकलेगी, इस चीज को मैं आपको बताने वाला हूं। मैंने ये मान के चला कि ये इतने हिस्से से है, चलो भाई एक काम करता हूं, ये थोड़ा सीधा ले लेता हूं, बिल्कुल थोड़ा सीधा ले लेता हूं, और यहाँ पे एक पी पॉइंट मान लेता हूं। इस पी पॉइंट को मैंने कह दिया प्लस क्यू नॉट चार्ज, और इतने एरिया से, इतने एरिया से ये जो एरिया तुम्हें दिखाई दे रहा है, क्या दिखाई दे रहा है, ये जो एरिया तुम्हें दिखाई दे रहा है, ये वाला गोल वाला एरिया जो तुम्हें दिखाई दे रहा है, ये वाला है, इतने एरिया से, इस छोटे से एरिया को इस पूरे गोले के, जो तो एक काल्पनिक पृष्ठ होगी, ये वाले जो है, ये वाला पूरा एक पूरा एरिया को दिखा रहा है, ये हाइपोथेटिकल मीडियम है हमारा। इसे मैंने कह दिया, इस पूरे एरिया को मैंने यहाँ से कह दिया कि भैया यो जो है ना, ये वाला, ये वाला जो है, इसे मैंने पूरे का एरिया कह दिया। और ये वाला जो इतना एरिया दिखाई दे रहा है ना, ये वाला जो पूरा एरिया दिखाई दे रहा, इस वाले को कह दिया मैंने डी ए। क्या कह दिया, डी ए। अच्छा एक बात बताओ, यस से ये वाली आर होगी और ये वाला इसका घूम गया, ये हो गया हमारा डी ओ में। कोई दिक्कत समस्या? अब यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बाहर निकल ली है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बाहर निकल ली है, क्योंकि क्यों निकल ली है, ये प्लस का, ये प्लस का दूर हट रहा है, दूर हट रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बाहर की तरफ न है। अब तो इसका मतलब क्या हुआ कि इतने हिस्से में से, इतने हिस्से में से ई बाहर निकल रहा है, और ये इतना हिस्सा एक्चुअल में है कितना, इसे मैंने कह दिया डी ए। और हमेशा ई और डी ए हमेशा ज्यादातर केस में जब हम एप्लीकेशन करेंगे, ये कैसे रहने हैं, पैरेलल रहने हैं, समांतर रहने हैं। तो सबसे पहले इसे मैं क्या काम करता हूँ, फॉर्मेट बना लेता हूँ। फॉर्मेट बनाने के लिए सबसे पहले मुझे क्या करके चलना पड़ेगा, सब फॉर्मेट लेने के लिए सबसे पहले मैं लेता हूँ कुलाम्स लॉ को याद करता हूँ। किसे याद करता हूँ, कुलाम लॉ को। अगर मैं मान लो कुलाम्स लॉ भी ना लूं तो एक काम करो, एक कहानी और बताता हूं। चलो कुलाम्स लॉ ना लूं, फ्लक्स का केस ले लूं। मैं ये मान के चलता हूं, चलो कुलाम्स लॉ से ना करके इतने हिस्से से जो ये फ्लक्स निकल रहा है, इतने हिस्से से जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बाहर निकल रही है, इतने हिस्से से ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो बाहर निकल रही है, ये मैंने मान के चला छोटे से हिस्से से निकल रही है, डी फाई ई से निकल रहा है। डी फाई ई से कितना निकल रहा है, ये फाई तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स है, डी का मतलब बहुत छोटा, E vector dot D A vector निकल रहा है। चलो जल्दी से बताओ यहाँ तक कोई दिक्कत? ये तो हम लिख लेंगे। माना हमारे पास कोई भी एक, एक, एक ये एरिया वाला कोई भी काल्पनिक पृष्ठ है, इस पे ओ बिंदु पे प्लस क्यू चार्ज रखा हुआ है और यहाँ पे एक पी पॉइंट है, पी पॉइंट पे पॉइंट चार्ज है, प्लस प्लस के कारण दूर हटेगा, यानी कि इतने हिस्से में से, इतने छोटे से हिस्से में से क्या निकल रहा होगा, इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकल रहा होगा। ये अभी हमारा जो आया है ये स्मॉल इलेक्ट्रिक फ्लक्स की बात हो रही है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकल रहा है, स्मॉल इलेक्ट्रिक फ्लक्स, सूक्ष्म, सूक्ष्म वैद्युत फ्लक्स, सूक्ष्म वैद्युत फ्लक्स को हम रिप्रेजेंट कर दिया डी फाई से। कोई दिक्कत समस्या? I hope किसी कोई दिक्कत समस्या नहीं हुई, ठीक है जी। अच्छा एक बात बताओ, अगर मैं कहूं intensity, we know that intensity का एक फॉर्मूला होता है one upon four pi epsilon naught Q by R square. अगर ये वाली वैल्यू कंपनी के फॉर्मूले में रख दी जावे तो कंपनी को बहुत बढ़िया फायदा हो जाएगा, और उस फायदे से ही 500 करोड़ की शादी होनी है, समझ गए होगे, ठीक है भैया। तो हमारे पास ये ई डी है, एक काम करो इसे कोस थीटा में बदल लो, डॉट प्रोडक्ट हटा के यहाँ से। चलो मैं ए, अगले एक स्टेप यहाँ से क्या काम कर देता हूँ, इसे यहाँ से हटा ही लेता हूँ, जिससे कि आपको यहाँ पे एक स्टेप यहाँ पे समझा देता हूँ। इसे यहाँ थोड़ी देर के लिए यहाँ पे ले लो इधरली साइड में, ठीक है भैया। तो एक स्टेप को यहाँ से डी फाई अगर आप देखोगे, D phi is equal to देखोगे तो E D A cos theta बनेगा, E D A cos theta बनेगा। अब आपकी ई की वैल्यू ये है, इस वाली वैल्यू को जब यहाँ पर पुटअप करोगे अब आपको क्लियर हो रही होगी यहाँ तक की कहानी, क्लियर हो रही है यहाँ तक कहानी। और ये क्या है हमारे पास, कोस थीटा। इसे थोड़ा सा और रीअरेंजमेंट करके लिखोगे तो आप देखोगे डी फाई is equal to क्या बना होगा, यहाँ से जल्दी से देखो, इसे मैं ऐसे लिख सकता हूँ one upon four pi epsilon naught, इसे क्यू बना लो और ये हो जाएगा D A cos theta by R square. तो जरा बताना इसकी वैल्यू कितनी बता के आया हूं, D A cos theta by R square की। देखो एक बार दिखाता हूं कहाँ पे, बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट इसी वजह से समझा के आया था। जल्दी जल्दी से पहुंच जाओ जिसने पेज नंबर थ्री पे अपने, तो यहाँ पे बता के आया था ना D A cos theta by R square की वैल्यू कितनी है, डी ओमेगा। इसी वजह से बता के आया था कि गॉस थ्योरम आराम से आपको समझ में आ जावे ना, तो इतनी जल्दी तरीके से भूल जाओ ऐसे। तो D phi is equal to क्या बनेगा यहाँ से, Q upon four pi epsilon naught, और ये वाली वैल्यू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, डी ओमेगा। कोई दिक्कत समस्या यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत समस्या नहीं हुई होगी। चलो जी आगे बढ़ेंगे एकदम बेहतरीन सी क्लास की तरफ। अच्छा एक बात बताओ, ये तो छोटे से हिस्से का निकला, टोटल फ्लक्स देखने लगू मैं, मैं ये मान कर चल रहा हूं कि ये जितना हिस्सा निकल रहा है उतना हिस्सा निकला, हिस्सा निकला, हिस्सा निकला, टोटल कितने से निकला है, टोटल फ्लक्स देख लो भैया एक बार। टोटल फ्लक्स यानी कि कुल फ्लक्स, कुल फ्लक्स कितना निकला है। तो कुल फ्लक्स करने के लिए इंटीग्रेशन सबसे बड़ा हथियार है, तो इंटीग्रेशन कर देंगे दोनों साइड का, इंटीग्रेशन कर दो डी फाई, बस इंटीग्रेशन का निशान ले लो, इतना ही काफी है, समझ जाओगा इंटीग्रेशन हो रहा है। Four pi epsilon naught multiply D omega. जरा यहाँ तक बताओ किसी को कोई दिक्कत समस्या? चलो जी अगले स्टेप पे बढ़ता हूँ। I hope यहाँ तक का स्टेप आपने नोट डाउन कर लिया होगा, ठीक है जी। तो देखो भाई डी फाई is equal to यानी कि इंटीग्रेशन और integration Q upon four pi epsilon naught multiply D omega. भैया डी से डिफरेंशियल से इंटीग्रेशन कट जाएगा तो यहाँ से फाई आ जाएगा, जो बेगुना है उन्हें भरी कर दो, यानी कि जो कांस्टेंट है उन्हें हटा दो, डी वालों से इसकी इंटीग्रेशन की दुश्मनी है, इंटीग्रेशन डी ओमेगा। अच्छा आपको एक बात और याद रखनी थी वहां से, कौन सी बात भैया जल्दी से बताओ कमेंट करके। इस पूरे की वैल्यू और कितनी थी वहां पे? मैं तो चला जाऊंगा लेकिन अपना दिमाग भी एग्जाम में तुरंत ले आना कि भैया डी ओमेगा की वैल्यू एक और बेहतरीन सी थी, कितनी थी डी ओमेगा की वैल्यू? देखो ये रही इंटीग्रेशन डी ओमेगा की वैल्यू कितनी थी, फोर पाई। चलो जी बढ़ जाओ वहीं पे जल्दी जल्दी से, ये रही हमारी फोर पाई, यानी कि इस पूरे सिस्टम की जगह क्या रख देंगे, फोर पाई, फोर पाई, और फोर पाई से फोर पाई डिलीट, तो फाई ई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट. और ये जो मुख्य हथियार आया है इसे ही कहते हैं guass theorem. इसको लिखने का तरीका क्या होता है, कहीं कहीं ये ऐसा लिखा हुआ मिल सकता है आपको कि phi is equal to integration E vector dot D A vector is equal to Q upon epsilon naught, Q upon epsilon naught. यही क्या है हमारी guass theorem. देख लो भैया जल्दी से बताओ कमेंट करके, सभी को क्लियर होगी या नहीं हुई कहानी? अरे भैया सभी को क्लियर होगी या नहीं हुई कहानी? और इसे ही बोलते हैं guass theorem की इंटीग्रल फॉर्म, guass theorem की इंटीग्रल, इंटीग्रल फॉर्म, यानी कि गॉस प्रमेय का, गॉस प्रमेय का समाकलन, समाकलन रूप, समाकलन रूप। कभी कभार डायरेक्ट फॉरवर्ड क्वेश्चन भी यहां से पूछ लिया जाता है। जल्दी से बताओ कमेंट करके, यहां तक किसी को कोई दिक्कत समस्या तो नहीं हुई है? ठीक है जी, फिर आगे बढ़ेंगे बेहतरीन तरीके से। <coughs> चलो जी आगे बढ़ते हैं और क्या देखना हमें, अब हमें स्टेट एंड प्रूव, यानी कि ये वाली कहानी तो हमारी कंप्लीट हो गई है भैया, ये वाली कहानी तो कंप्लीट हो गई है। अब इसकी एप्लीकेशन देखते हैं। guass theorem की एप्लीकेशन आती है एक तो स्ट्रेट वायर की और एक सीट की, दोनों में से एक जरूर पूछी जाती है। पूरा क्वेश्चन भी अभी बता दूंगा, दोनों मोस्ट इंपोर्टेंट है। दोनों कैसी है? मोस्ट इंपोर्टेंट। तो एप्लीकेशन चलेगी guass theorem की। तो जल्दी जल्दी से अपनी कॉपी में लिखो एप्लीकेशन ऑफ guass theorem, ठीक है जी। तो हेडिंग लिखेंगे application of, application of Gauss, guass theorem. तो इसकी दो एप्लीकेशन है, सबसे पहले वाले यानी कि guass theorem का अनुप्रयोग, गॉस प्रमेय के अनुप्रयोग। और एक डेरिवेशन आता है भैया, डेरिवेशन एप्लीकेशन की बात हो रही है यहाँ पे। तो पहली डेरिवेशन का हिंदी में जल्दी से लिखेंगे। तो पहला है अनंत लंबाई के, के एक समान आवेशित, आवेशित सीधे तार के, तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक, की तीव्रता। पूरा क्वेश्चन तो व्यंजक लिखा हुआ होगा, अब इसे इंग्लिश में पढ़ लेते हैं। Intensity, intensity of electric field, electric field near a, near a uniformly charge, charge straight wire of, ठीक है, ये इसके एप्लीकेशन का ये एक डेरिवेशन फॉर्मेट है डेरिवेशन का। मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, मोस्ट रिपीटेड है तो मोस्ट इंपोर्टेंट लिख दो इसे भी, और लिख दो विशेष बात, विशेष बात छप गया, ठीक है जी, जल्दी से नोट डाउन कर लो, ठीक है जी। इनफाइनाइट लेंथ।
क्लियर है? ये वाला एप्लीकेशन सबसे पहले करते हैं डेरिवेशन। ये तीन नंबर का डेरिवेशन पूछे जाने के चांस होते हैं इसके भैया, ठीक है। तो जल्दी जल्दी से नोट डाउन कर लो, आई होप सभी ने नोट डाउन कर लिया होगा, ठीक है जी। तो हमारे पास एक वायर है, ये डेरिवेशन आप नोट डाउन कर लेंगे। एक वायर है जो चार्ज है, मतलब उस पर चार्ज आया हुआ है। तो इस डेरिवेशन का डायग्राम एक काम करता हूं, थोड़ा ध्यान से समझो। देखो भाई, हमारे पास कोई भी एक, कोई भी एक ये वायर है, इनफाइनाइट तो कह रखा है वैसे, इस पर चार्ज है, मान लो प्लस चार्ज है, कोई दिक्कत समस्या आई होप किसी कोई दिक्कत समस्या नहीं हुई होगी। जब ये चार्ज है तो इसके चारों तरफ एक गॉसियन सरफेस बन जाता है, गॉसियन सरफेस बन जाता है भाई, गॉसियन सरफेस। ये गॉसियन सरफेस कुछ इस तरीके से बनता है जो एक बेलन का आकार लेता है, ये इस तरीके से ये एक बेलन का आकार ले लेता है। डायग्राम अच्छे से दिखाई दे रहा होगा, अब थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे। ये एक वायर था पीले वाला जो आपको दिखाई दे रहा है, इसकी लेंथ थी हमारी एल, क्या थी इसकी लेंथ? चलो इस लेंथ को मैं इधरली साइड में ले लेता हूँ, इस वाली लेंथ को मैं इधरली साइड में ले लेता हूँ, ठीक है जी। मैं एक पॉइंट मान लेता हूँ भैया, एक पॉइंट मान लेता हूँ यहाँ पे, इससे इस इससे स्मॉल आर डिस्टेंस पे यहाँ पे मान लो ओ है, यहाँ पे एक पी पॉइंट मान लिया, और अब इस पी पॉइंट के कुछ हिस्से से ही बाहर निकल के इलेक्ट्रिक फ्लक्स बाहर निकलेगा, तो ई, ई जा रहा है और डी ए, इस एरिया को क्या कह दिया मैंने, डी ए कह दिया इस एरिया को, ठीक है। कोई दिक्कत तो, यानी हमारे पास कोई एक वायर है, ये वायर है प्लस का जो चार्ज वायर है, इसकी लेंथ कितनी है, एल है। तो इसके चारों तरफ एक गॉसियन सरफेस बन जाता है जो बेलन का रूप ले लेता है। इसमें एक ओ पॉइंट है, ओ से ओ पॉइंट से लेकर स्मॉल आर डिस्टेंस पे एक पी पॉइंट है। पी पॉइंट पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालनी है गॉस थ्योरम की हेल्प से, ठीक है। और पी पॉइंट पे अब देखो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी हमारा निकालने का सबरे क्वेश्चनों में, मतलब हम गॉस थ्योरम पढ़ते क्यों हैं, हम गॉस थ्योरम सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए पढ़ते हैं, यानी कि सबको इक्वल बांटने के लिए। गॉस ने अपनी theorem electric field intensity find out करने के लिए और चार्ज को इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए बनाई थी। तो अब इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी हमें निकालनी होती है। अच्छा, सबसे पहले इसको समझने से पहले, इस पूरे सिस्टम को समझने से पहले एक वर्ड समझना पड़ेगा, लीनियर चार्ज डेंसिटी। कौन सा वर्ड है भैया? लीनियर चार्ज डेंसिटी, इसे बोलते हैं रेखीय आवेश, रेखीय आवेश घनत्व। क्या बोलते हैं इसे? रेखीय आवेश घनत्व। इसे लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं, जितना भी चार्ज है पर यूनिट में, यानी कि चार्ज कितनी लेंथ में फैला हुआ है। अच्छा, ये जो वायर है हमारा वन डायमेंशन है, यानी कि केवल इसकी लंबाई है, चौड़ाई इसकी ना है, ऐसा मान के चलेंगे। तो इस वजह से लेंथ लिया। अगर इसकी चौड़ाई होती तो ये सीट बन जाता, फिर यहाँ क्या होता, ए लेते, फिर यहाँ पे सिग्मा लेते, फिर वो बन जाता सरफेस चार्ज डेंसिटी, यानी कि पृष्ठ आवेश घनत्व बन जाता। अच्छा ये बताओ, lambda is equal to Q upon A, कभी कदार अलग से भी ये फॉर्मेट पूछ ले आता है, याद रखियो, लेकिन डेरिवेशन में यूज करना है तो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। अब थोड़ा सा ध्यान से समझ कर चलेंगे। सबसे पहले मैं ये मान कर चलता हूँ इतने वाले हिस्से से जितना आपको ये हिस्सा दिखाई दे रहा है, जितना मैं रंग का चल रहा हूँ, ये वाला हिस्सा जो इसका ये वाला है, ये जो बैंगनी कलर का हिस्सा दिखाई दे रहा है, इतने से इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकल कितना रहा है, ठीक है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना रहा। मैं ये मान के चलता हूँ, मैं ये मान के चलता हूँ स्मॉल छोटे से तौर पे इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकल रहा है, electric flux at point P, at point P, P बिंदु पर, पी बिंदु पर, ये लैंग्वेज तो आप लिख लोगे, पी बिंदु पर वैद्युत फ्लक्स। ये मतलब आप ये लैंग्वेज लिख सकते हो कि हमारे पास एक तार है, लेंथ एल है, पी पॉइंट ओ से है, इसकी आर डिस्टेंस है, पी पॉइंट पे हमें इलेक्ट्रिक डेंसिटी निकालनी है, ठीक है भैया। तो ध्यान देंगे यहाँ पे। तो अगर मैं ये मान के चलो छोटे से हिस्से से डी फाई निकल रहा है, और आप देखोगे ई और डी ए आपस में पैरेलल होते हैं, तो यहाँ से एक फॉर्मूला होता है E vector dot D A vector, इसे D phi is equal to, इसे हम डॉट प्रोडक्ट हटाएंगे, मैग्नीट्यूड टर्म्स में लिखेंगे E D A cos theta, और ई और हमारा ई और डी ए कैसे हैं, पैरेलल है, इस निशान को कैसे कहते हैं, समांतर है, पैरेलल है। जब कोई चीज पैरेलल होती है तो उसके बीच का एंगल कैसा होता है, जीरो डिग्री का, यानी कि थीटा बराबर कैसा होता है यहाँ पे, जीरो डिग्री। तो कोस थीटा यानी कि कोस जीरो, और कोस जीरो की वैल्यू यहाँ पे वन, यानी कि इस पूरे सिस्टम की जगह यहाँ आ जाएगा वन। तो डी फाई की वैल्यू जल्दी से बताओ कितनी आ जाएगी यहाँ से कमेंट करके, ई डी ए। कोई दिक्कत समस्या किसी को भी यहाँ तक बताओ, कोई दिक्कत समस्या? I hope किसी कोई दिक्कत समस्या नहीं हुई होगी। डेरिवेशन एकदम फॉर्मेट से याद करा दूंगा आपको, एकदम बेहतरीन तरीके से समझ में आ जाएंगे। यानी कि छोटे से हिस्से से निकलने वाला फ्लक्स क्या है, E D A is equal to E D A. कोई दिक्कत समस्या? मैं तो टोटल फ्लक्स निकालना चाहता हूं, टोटल फ्लक्स फ्लक्स निकाल लो भाई। जब फ्लक्स निकाल लोगे तो क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। कोई दिक्कत समस्या? इंटीग्रेशन दोनों साइड कम कर किया जाएगा। ई बेगुनाह है, इसे बरी कर दो। और ए का मतलब है, अब आप ये देखो डायग्राम में जल्दी से भैया, डायग्राम में मैंने आपको बताया था बेलन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा होगा, बेलन। जब बेलन दिखाई दे रहा होगा, देखो एक बार ध्यान से, ये बेलन दिखाई दे रखा तो बेलन का एरिया निकाल लेंगे, यानी कि सरफेस एरिया निकाल लेंगे, यानी कि क्या निकाल लेंगे इसका, वक्र पृष्ठ। क्या निकाल लेंगे, वक्र पृष्ठ। ठीक है भैया, क्या निकाल लेंगे यहाँ से, वक्र पृष्ठ। और वक्र पृष्ठ यानी कि सरफेस एरिया बेलन का क्या होता है, जल्दी लिख देता हूं मैं, surface, surface area of, of cylinder, बेलन का, बेलन का वक्र पृष्ठ। जगह रखेंगे एरिया वाले सिस्टम की जगह, तो टू पाई आर एच इसकी लेंथ है, यानी कि वहां हाइट है तो इसकी यहाँ पे लेंथ हो जाओगे। तो ये हमारे पास क्या आया भैया, थ्योरम, थ्योरम गॉस थ्योरम क्या कहती है, बार बार रिपीट करो कि भैया फाई होता है हमारा क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, इसके जगह ये वाली कर दो Q upon epsilon naught, intensity की वैल्यू नहीं तो ई की तो वैल्यू आएगी, तो टू पाई आर एल ये चला गया इसके डिवाइड में, तो ई is equal to यहां से आएगा Q upon two pi epsilon naught R L आया। इसमें एक काम करो, आप यहाँ भी आंसर छोड़ सकते हो, इसे थोड़ा सा सिस्टमेटिकली आप लिखोगे one upon two pi epsilon naught Q upon R L. अब अच्छा सा एक चीज ध्यान से समझिए, ये क्या हमारा एल है, क्यू अपॉन एल की वैल्यू सबसे शुरुआत में ही बताई थी मैंने आपको, क्या होती है one upon two pi epsilon naught, सबसे शुरुआत में क्या बताई थी इसकी लैम्डा, और ये क्या थी आर। आप यहाँ पे भी इसको छोड़ सकते हो इस डेरिवेशन को न्यूटन पर कुलाम, लेकिन आप टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड कर दोगे तो one upon four pi epsilon naught हो जाएगा और टू लैम्डा बाई आर हो जाएगा। जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताओ इस डेरिवेशन में किसी को कोई दिक्कत समस्या, I hope किसी को कोई दिक्कत समस्या नहीं हुई होगी। अगर किसी को दिक्कत समस्या होती है दोबारा से चेक करके देखते रहो, ठीक है। फिर भी समस्या होती है तो कमेंट सेक्शन पे आप बताते रहा करो। अब हमारा अगर आप देखोगे तो guass theorem का guass theorem का स्ट्रेट वायर वाला तो हो गया, कल इसका सीट वाला एप्लीकेशन चलेगा और दोनों में से एक तो हर साल जरूर आता ही आता है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने सभी दोस्तों से। रोज वीडियो आने वाली है। ऑल द बेस्ट सभी को।